Everyone, my name is Manisha Vairagi, welcome to MLT Education Point. आज हम बात करेंगे ब्लैक फंगस के बारे में। एक और बीमारी आई है जिसका नाम है ब्लैक फंगस। आपने सुना ही होगा, ये बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, बहुत सारे आ, मतलब केसेस जो है इसके सुनने में आए हैं, बहुत सारी जगह फैल गया है। ठीक है, तो आइए आज हम बात करेंगे ब्लैक फंगस के बारे में। तो पहले से जागरूक होना ज़रूरी है, आप जागरूक रहोगे तो आप बचे रहोगे। ठीक है, तो आइए जानते हैं ब्लैक फंगस के बारे में कि ब्लैक फंगस क्या होता है। ब्लैक मतलब क्या होता है कि काला, और फंगस मतलब होता है फफूंद। फफूंद तो आपने सुना ही होगा, जैसे हमारी रोटी को भी अगर हम चार पाँच दिन तक रख देते हैं तो उसके ऊपर फफूंद आ जाती है। ठीक है, तो ये सब आपने देखी होगी कि फफूंद क्या होती है। ये फंगस जो है वो नया टर्म्स नहीं है, बहुत पुराना चल रहा है। फंगस जो है मोस्ट ऑफ मतलब आपको देखने को मिल ही जाता है। बट ये क्या है कि हमारी बॉडी के ऊपर भी बहुत सारे फंगस होते हैं, जैसे बैक्टीरिया होते हैं, फंगस छोटे छोटे एनवायरनमेंट में होते ही हैं। ठीक है, बट ये आपको नॉर्मली इफेक्ट नहीं करते हैं। ये आपको कब इफेक्ट करेंगे? जब आपकी इम्यूनिटी वीक होगी। ठीक है, यानी कि आप में रोग रोग से लड़ने की क्षमता नहीं है, रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर आपकी कम है, ठीक है, इम्यूनिटी अगर आपकी वीक है, तो आपको केवल फंगस ही नहीं या कोई बैक्टीरिया ही नहीं, ठीक है, कोई वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, मतलब कुछ भी इफेक्ट कर सकता है। ठीक है, आपको बहुत सारी डिसीज हो सकती है, तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रोंग रखना जरूरी है। ठीक है, तो बात कर रहे थे ब्लैक फंगस के बारे में। तो इसका बायोलॉजिकल टर्म्स में अगर इसके नाम की बात की जाए तो इसका नाम जो होता है वो mucormycosis होता है। क्या होता है? mucormycosis. ठीक है, आगे बात करते हैं फाउंड इन, यानी कि ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, ये एक बहुत घातक बीमारी है। ठीक है, तो इसके कारण बहुत सारे लोगों की जान भी जा चुकी है। ठीक है, तो आप सतर्क रहें, आपको अगर थोड़ी सी भी इसके सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। ठीक है, आगे बात करते हैं और आपको समझ में आएगा कहाँ कहाँ पे पाया जाता है। तो सोइल में पाया जाता है, सोइल यानी कि मिट्टी में। ठीक है, यानी कि मिट्टी, गीली मिट्टी में आपको दिख रहा होगा, जैसे कि खेत में भी फार्मर्स वगैरह काम करते हैं तो गीली मिट्टी रहती है। तो गाइडलाइंस ये दी जाती है कि आप जो उस मिट्टी में काम कर रहे हो वहाँ पे आप बूट या फिर ग्लव्स पहन, मतलब पैर के ग्लव्स भी आते हैं तो वो पहन के फिर काम करें। ठीक है, तो उससे आपको डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगी आपकी मिट्टी, तो आप उससे बचे रहोगे। ठीक है, तो सोइल, गीली मिट्टी से आपको बच के रहना है। ठीक है, एयर यानी कि इन्वायरमेंट में भी पाया जाता है, इन्वायरमेंट में पाया जाता है, वातावरण में होता है, बट ये सभी को इफेक्ट नहीं करता है। मैं ये बार बार कह रही हूँ क्योंकि अभी ये अफवाह उड़ रही है कि ब्लैक फंगस जो है वो सभी को हो रहा है, तो वो सभी को नहीं हो रहा है। ठीक है, ऐसे पेशेंट को हो रहा है जिसकी इम्यूनिटी वीक है, या फिर डायबिटिक पेशेंट जिसमें कि डायबिटिक कंट्रोल नहीं हो रही है, उनकी शुगर कंट्रोल नहीं हो रही है, ठीक है, बढ़ती जाती है, तो उनमें क्योंकि उन, उनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी वीक रहती है, ठीक है, तो उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता इतनी नहीं होती है कि वो किसी रोग से लड़ सकें। तो एक तो डायबिटिक वाले पेशेंट को होती है, और भी आगे मैं बताऊंगी। ठीक है, तो एयर में पाई जाती है। ठीक है, तो इसीलिए आपको कहते हैं कि मास्क लगा के रखो। जिस तरीके से आपकी आदत होती है, जैसे किसी की आदत होती है कि वो चश्मा लगा के ही बाहर निकलते हैं, ठीक है, तो उसी प्रकार से मास्क लगाने को भी आपको आदत बनाना है, ठीक है। ये नहीं कि हम जा रहे हैं तो लगाएं या नहीं, नहीं, इसको आदत बनाओ आपकी रूटीन में, ठीक है, कि अगर आप बाहर जा रहे हो तो आप, आपको मास्क लगा के ही जाना है, ठीक है। ये आपको केवल कोरोना से ही नहीं, केवल ब्लैक फंगस से नहीं, आपको ऐसी बहुत सारी बीमारियों से बचाता है, ठीक है। डिकेइंग फ्रूट्स एंड वेजिटेबल, यानी कि ऐसे फ्रूट्स या ऐसे वेजिटेबल, यानी कि जो फल फ्रूट हम खाते हैं, सब्जियां वगैरह खाते हैं, ठीक है, डिकेइंग यानी कि वो सड़े हुए हो, ठीक है, उनमें भी फंगस होता है, ठीक है, तो उनकी वजह से भी हो सकता है। तो खड़े हुए, सड़े हुए फल फ्रूट्स जो है वो आप नहीं खाएं, ध्यान रखें उनका, ठीक है। अगर थोड़ा सा भी सड़न वगैरह उसमें हो रहा है फ्रूट्स में तो उसको फेंक दें, ठीक है। केसेस यानी कि इसके केसेस जो है वो कहाँ कहाँ फैल चुके हैं, ठीक है, कहाँ पे अभी तक आ गए हैं। तो फर्स्ट केस इसका उड़ीसा में आया था, ठीक है, उसके बाद महाराष्ट्र में भी देखने को मिला है, तो महाराष्ट्र में लगभग 2000 केसेस जो है वो इसके आ चुके हैं, ठीक है। तो आप सतर्क रहें, आपको मैं हमेशा कह रही हूँ कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रोंग रहे, स्ट्रोंग रखो, सॉरी, कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रोंग रखो। गुजरात में जो ये आ गया है, इसके भी लगभग 900 केसेस जो है वो गुजरात में देखने को मिल गए हैं। दिल्ली में भी आ चुका है, दिल्ली में तो इसके लिए अलग से वार्ड भी बना दिया गया है ब्लैक फंगस के लिए, ठीक है। राजस्थान में आ गया है, हमारे मध्य प्रदेश में भी आ चुका है, ठीक है। इफेक्ट बाय यानी कि किसके द्वारा इफेक्ट करता है, कैसे आपकी बॉडी के अंदर जो है वो इंटर करता है, तो वो इनहेलेशन के द्वारा। इनहेलेशन यानी कि जब आप सांस लेते हो, मैंने आपको बताया कि ये एयर में भी पाया जाता है, ठीक है, तो आप बाहर जाके अगर सांस ले रहे हो तो वो इनहेलेशन के थ्रू यानी कि सांस लेने के थ्रू आपके नोज के थ्रू जो है आपकी बॉडी के अंदर इंटर करके आपके ऑर्गन को इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो एयर में पाया जाता है, इसलिए मैंने आपको कहा कि मास्क लगा के रखो, क्योंकि अगर आप मास्क लगा के रखोगे तो वो इनहेलेशन यानी कि सांस के थ्रू जो धूल मिट्टी के कण, जो फंगस वगैरह बैक्टीरिया वगैरह है वो आपकी बॉडी के अंदर इंटर नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। उसके बाद इन्फेक्ट ह्यूमन यानी कि ह्यूमन के ऐसे कौन कौन से ऑर्गन है जिनको ये इन्फेक्ट करता है, ठीक है। तो मोस्ट अभी केसेस जो आ रहे हैं वो आइस के आ रहे हैं, ठीक है। इन केसेस में यानी कि जैसे पहले तो रेडनेस आएगी, थोड़ी सी रेडनेस आपको दिखेगी, आंख में स्वेलिंग आने लग जाएगी, धीरे धीरे मतलब ऐसी कंडीशन, सेवियर कंडीशन ऐसी आ जाती है कि उस व्यक्ति की आंख भी निकालनी पड़ सकती है, ठीक है। और बहुत सारे केसेस तो ऐसे भी आ गए हैं जैसे मतलब फिफ्टी परसेंट तो है इसमें मृत्यु लिखी हुई है, ठीक है। तो इसीलिए क्या है कि आप ध्यान रखें, आइस की, आइस में आपको अगर थोड़ा सा भी ऐसा लग रहा है आपके आइस में स्वेलिंग आ रही है, रेडनेस आ रही है, पूरी पेन हो रही है, ठीक है, तो आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, ठीक है। लंग्स को इफेक्ट कर सकती है, आपको ब्रेन को भी इफेक्ट कर सकती है, नोज के थ्रू जा रहा है तो नोज को भी इफेक्ट करेगी ऑब्वियसली, ठीक है। सिम्टम्स इसके क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है, क्या क्या देखने को मिल सकता है, मैंने अभी आपको बताया कि इससे आई हो गया, नोज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रेडनेस दिखने लग जाएगी, ठीक है। रेडनेस के साथ साथ आपको पेन भी होने लगेगा आपके आई में, नोज में, और जो है आपको वॉमिटिंग यानी कि खून की उल्टी होने लग जाती है, ठीक है। आपके वॉमिटिंग के साथ साथ जो है वो ब्लड भी आने लग जाता है, ठीक है। तो खून की उल्टी आपको होने लग जाएगी। लूजनेस ऑफ टीथ यानी कि आपके दांत जो है वो लूज हो जाएंगे, ढीले हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सिम्टम्स अगर आपको दिखते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाएं और दिखाएं।
ठीक है। ब्लर विजन, फीवर, यानी कि ब्लर विजन यानी कि जैसे ही ये सिम्टम्स आपको शुरू होंगे तो आपको धुंधला दिखने लग जाएगा, और अगर ज़्यादा सीवियर कंडीशन हो जाती है तो आपकी, आप अंधे भी हो सकते हो, ठीक है, आपकी रोशनी भी जा सकती है, ठीक है। तो आप इनको लाइटली ना लें, ठीक है। अगर आपको नॉर्मली थोड़े से भी सिम्टम्स अगर दिखाई दे रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और आपके इम्यूनिटी को स्ट्रोंग रखें, ठीक है, क्योंकि कोई भी बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, ठीक है, तभी आपको इफेक्ट कर सकता है यदि आपकी इम्यूनिटी वीक है, ठीक है। उसके बाद हायर रिस्क, हायर रिस्क जो है ये कौन कौन किस किस में हो सकती है। जैसे कि अभी आपको सुनने में आ रहा है कि ब्लैक फंगस हो रहा है, ब्लैक फंगस सभी को हो रहा है, मैंने अभी आपको कहा कि सभी को नहीं हो रहा है, ठीक है। किसमें हायर रिस्क यानी कि किस कंडीशन में जो है वो ब्लैक फंगस आपको हो सकता है, ठीक है। स्टेरॉइड पेशेंट यानी कि अगर आपको कोरोना से बचना है तो आपको स्टेरॉइड लेना जरूरी है, और अगर स्टेरॉइड लेना है तो ब्लैक फंगस होना होगा, ठीक है। तो आप स्टेरॉइड तभी लो यानी कि डॉक्टर की गाइडलाइन से, ठीक है, डॉक्टर की सलाह से ही आप स्टेरॉइड लें, और ज़्यादा हो सके जितना हो सके स्टेरॉइड की मात्रा कम लें, ठीक है, क्योंकि अगर कोरोना से बचने के लिए आप स्टेरॉइड ले रहे हैं तो ये स्टेरॉइड क्या करता है कि हमारी इम्यूनिटी को वीक करता है, ठीक है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को क्या करता है, मतलब रोग से लड़ने की क्षमता को कम कर देता है, ठीक है, तो हम कोई से भी रोग से लड़ नहीं पाते हैं, ठीक है। तो स्टेरॉइड अगर हम ले रहे हैं तो ये हमारी इम्यूनिटी को वीक कर देता है, ठीक है। मोस्ट सबसे ज़्यादा अभी यही कहा जा रहा है कि स्टेरॉइड की वजह से जो है वो ब्लैक फंगस हो रहा है, क्योंकि ये हमारी इम्यूनिटी को वीक कर देता है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या है, हमारे अंदर के सेल वगैरह है वो भी डैमेज हो जाती है, वो वर्क नहीं कर पाती है प्रॉपर, ठीक है। या फिर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन, यानी कि आपने अभी फ़िलहाल में कोई भी ऑर्गन का ट्रांसप्लांटेशन किया है, यानी कि जैसे लीवर हो गया, ठीक है, कुछ भी लीवर किडनी कुछ भी आपने अगर ट्रांसप्लांटेशन उसका किया है, ठीक है, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। या फिर डायबिटिक पेशेंट में, यानी कि ऐसा पेशेंट जिसको डायबिटिक है और उसकी कंट्रोल नहीं हो रही है, डाय ठीक है, डायबिटीज़ है उसको और कंट्रोल नहीं हो रही है और ओवर मतलब कि बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है, तो उसकी वजह से उसकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार कह रही हूँ कि इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखो, क्योंकि हर बीमारी जो है आपकी इम्यूनिटी पर डिपेंड करती है, ठीक है। प्रोलोंग्ड आईसीयू यानी कि आप अगर लेटेस्ट में आईसीयू में जो है वो ज़्यादा समय तक अगर रहे हैं तो उसकी वजह से भी हो सकता है। प्रिवेंशन आपको क्या क्या रखना है, प्रिवेंशन इसमें ये रखना है कि मास्क लगा के रखना है। मैंने अभी कहा कि आपके मास्क लगाने को आप आदत बनाओ, अगर आप बाहर जा रहे हो तो मास्क लगाकर ही जाएं, ठीक है। और दो गज की दूरी मास्क जो है ज़रूरी है, तो आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो जो है वो क्या कहते हैं उसको, दूरी भी बनाए रखे सबसे। बात कर रहे थे अब ग्लव्स। मैंने आपको बताया अभी कि अगर आप खेत में काम कर रहे हो या फिर अगर किसी गीली जगह जा रहे हो तो पैर में भी बूट पहन के जाए, ग्लव्स पहन के जाए। हाथ में भी अगर आप जैसा ऐसा वर्क कर रहे हो जिसमें आपको गीली मिट्टी से वर्क करना पड़ रहा है, काम करना पड़ रहा है गीली मिट्टी के साथ, तो हाथ में भी ग्लव्स पहन के जाएँ। और हैंड हाइजीन यानी कि केवल हैंड हाइजीन आपको तभी नहीं करना है कि खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद में, ठीक है। यानी कि अगर आप बाहर से आ रहे हो, ठीक है, बाहर से कहीं से भी अगर आप आए हो तो घर में आने से पहले सबसे पहले आपको हैंड वॉश करना है, ठीक है, क्योंकि आपके हाथों में बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, फंगस होते हैं, ठीक है, नाखून में होते हैं, ठीक है। और अगर इस पर अगर आप बाहर कहीं पर भी हो तो बार बार आपको आपके नाखून को मतलब जैसे मुँह बहुत सारे की आदत रहती है कि जैसे हाथ जो है उसको मुँह पर लगाना, ठीक है, तो ये आदत आपको नहीं रखनी है, ठीक है। और अगर बाहर से आए हो आप तो सबसे पहले आपको हैंड वॉश करना है, ठीक है। आपने कहीं भी कोई भी ऐसी चीज़ को छुआ हो, ठीक है, जिसमें बैक्टीरिया फंगस हो सकते हो, तो उसको भी आपको उससे भी आपको बच के रहना है, हैंड वॉश करना है, ठीक है। बहुत सारों की ये आदत भी रहती है कि जैसे खाना खा रहे हैं तो खाना खाते वक्त अगर किसी का कॉल आ गया तो आपने मोबाइल उठाया, बात करने लग गए, वापस खाना खाने लग गए, ठीक है। ये आदत गलत है क्योंकि उस मोबाइल में बहुत सारे बैक्टीरिया और फंगस हो सकते हैं, ठीक है, उस मोबाइल मोबाइल के ऊपर, क्योंकि मोबाइल आप कहीं पर भी रख देते हो, ठीक है, धूल मिट्टी वगैरह सब रहती है उसके ऊपर, ठीक है। तो खाना खाओ उस वक्त अगर आपने हैंड वॉश किए हैं, ठीक है, तो खाना खाने के बाद फिर से हैंड वॉश करें, बीच में किसी भी चीज़ को टच नहीं करें क्योंकि वो डायरेक्ट आपके अंदर आपके सारे ऑर्गन को अफेक्ट करता है, ठीक है। और इस ब्लैक फंगस से बचने के लिए स्पेशली कोविड से होके जो ठीक हुए हैं, ठीक है, अभी उनको स्पेशली ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उनको क्या है कि उन, अगर उन्होंने स्टीरॉइड लिया है, ठीक है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या है उनकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है और उनका ये उनको ये इन्फेक्शन होने का चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो अगर इनमें से आपको कोई भी सिम्टम्स अगर आपको दिखते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाओ, ठीक है। डॉक्टर के पास जाने से आपको क्या होगा, अगर आपको छोटी सी चीज़ जैसे आपको केवल बुखार आया है, ठीक है, पेन हो रहा है, आई रेडनेस हो रही है, ठीक है, उसी वक्त अगर आपने दिखा दिया, ठीक है, पहले से अगर आपने ट्रीटमेंट लिया तो वो इन्फेक्शन जो है वो आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है, और उसको ज़्यादा सीवियर कंडीशन उसकी नहीं होगी, क्योंकि इस कंडीशन में बहुत सारों की आंख भी निकालनी पड़ गई है और बहुत सारों की मृत्यु भी हो गई है, तो आप इसको लाइटली ना लें, ठीक है। तो ब्लैक फंगस के बारे में आज हमने जाना है, ठीक है, आप जागरूक रहो और और भी किसी और को बताना, ठीक है, ताकि ये इन्फेक्शन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ना फैले और कंट्रोल हो जाए। And please like and subscribe. Thank you so much.